तो फाइनली ढूंढ लिया आपने? हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा haryana board class 11 Physical Education hindi medium वालों के लिए। अगर आपका मीडियम इंग्लिश है तो डिस्क्रिप्शन के पहले लिंक से वीडियोस देख सकते हो। अब यहाँ पे शुरू करते हैं एमसीक्यूज। आज इस वीडियो में हम एमसीक्यू करेंगे सारे के सारे इंपॉर्टेंट वाले। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL class. लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं, अगर आपको बाकी की वीडियोस भी देखनी है, फिजिकल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो देखनी है या अपकमिंग एग्जाम की, डिस्क्रिप्शन में पहला ही लिंक है प्लेलिस्ट का, उससे देख लेना। अगर आपको ये सारे क्वेश्चंस वगैरह लिखे हुए चाहिए और अर्ली एक्सेस चाहिए, देखो जैसे ये वीडियो है लेट आती है थोड़ी सी, तो उससे पहले जो है वेबसाइट पे अपडेट कर दिया जाता है, शायद एक दिन पहले दो दिन पहले भी अपडेट हो जाता है बहुत बार। तो वेबसाइट को मैं इसीलिए बताता हूँ ताकि आप अर्ली एक्सेस का फ़ायदा उठा सको। C C L chapter dot com इस वेबसाइट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के सेक्शन में सारी चीज़ें अपडेट होती है, तो जरूर से चेकआउट करना गूगल पे सर्च करके। अब शुरू करते हैं यहाँ पे क्वेश्चंस को। आपको भी अगर आपने याद कर लिए हैं, क्वेश्चन समझ लिए हैं, तो आप इनकी प्रैक्टिस कर सकते हो। मतलब कि क्वेश्चन दिख रहा है, ऑप्शन भी दिख रहे हैं, तो आप इनको जो है आंसर गैस करने की कोशिश कर सकते हो। पहला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान मानव के विज्ञान, मानव के व्यवहार का विज्ञान है, ये बात किसने कही थी? तो देखो नाम याद हो ना हो, आपको सीधा आंसर दिखा दे रहा हूं मैं, वो है हमारा वाटसन। वाटसन ने ये बात कही थी। अगला जो क्वेश्चन है वो है मनोविज्ञान व्यवहार का शुद्ध ज्ञान है, ये बात किसने कही थी? ये बात भी कही थी हमारे वाटसन बाबा ने। देखो मनोविज्ञान की दोनों बातें ये व्यवहार के रिगार्डिंग इसी ने कही थी, वाटसन ने, याद कर लेना इसको। हमारे शरीर के निचले भाग में कितनी अस्थियां होती है, यानी कि हमारी जो टांगे हैं ऊपर से बीच में से काट दो, टांगों टांगों को गिन लो, तो उसमें कितनी हड्डियां होंगी टोटल, वो हमसे पूछा गया है, वो होती है 62। कई बार पूछा जा चुका है। निम्नलिखित में से अस्थियों का कार्य है, कौन सा कार्य है? एक चीज मस्त बताता हूँ तुमको, फिजिकल एजुकेशन में जितने भी क्वेश्चन आएंगे, जिसका भी ऑप्शन आपको उपरोक्त सभी लगे, आंख बंद करके लगा देना, सब में यही होता है, कभी गलत नहीं होगा तुम्हारा, मतलब रेयरली ही गलत होगा वो, 99% चांस है कि वो सही ही होगा। मतलब ऐसा नहीं है कि सभी सब्जेक्ट में ऐसा होता है, सिर्फ इसी में होता है, और कुछ एक सब्जेक्ट तो ऐसे होते हैं भाई उनका उपरोक्त सभी कभी मिलता ही नहीं है। तो इस वाले में है तो फायदा उठाओ, 99% सही रहेगा तुम्हारा। अगर उपरोक्त सभी दिखे, कुछ सोचना ही नहीं, सीधा लगा दो, ठीक है। अगर सोच सकते हो तो पढ़ भी लेना, थोड़ा कष्ट कर लेना उस पर भी। अस्थियों का काम बताओ, सहारा प्रदान करना बिल्कुल, सुरक्षा प्रदान करना, आंतरिक अंगों को सुरक्षा देता है ना, तो वो भी काम है, खनिज का भंडारण करना और उपरोक्त सभी, तो सारे के सारे काम हैं। निम्नलिखित में से कौन सी चपटी हड्डी नहीं है? स्टर्नम, पासलियां, फीमर, स्कैला। हमको कोई सी का नहीं पता, हमें पता है बस पसलियों का, है ना। तो पसलियां कैसी होती है? गोल होती है। भले अपना काम चल गया, हमें नहीं पता एंगल वैंगल हड्डियां जितनी भी है, ये जो भी नाम है हमें पता ही नहीं है लेजिटली, आपको भी नहीं पता होगा ना, पसलियां ही सुनी होगी, पसलियां तो गोल होती हैं। तो बस यही है हमारा आंसर भी। हमारे शरीर की सबसे छोटी हड्डी का नाम बताइए कौन सी है? फीमर, रीढ़ की हड्डी, स्टेप्स, कार्पसल। तो कौन सी है? स्टेप्स वाली, ठीक है। अब ये जो है को, कुछ स्टूडेंट कुछ और चिपका देंगे तो वो कुछ और मत चिपकाना, याद कर लेना इसका डायरेक्ट आंसर। 1 मार्क्स के सिंपल क्वेश्चन में भी पूछा जाते हैं ऐसे क्वेश्चन।
निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ असीमित गति वाला जोड़ नहीं है? मतलब असीमित गति होती है, मतलब ऐसे रॉकेट बना दो तुम हड्डी की मूवमेंट को, वो काम नहीं होगा यहाँ पे। तो कौन सा है वो आपको पता होना चाहिए इनके बारे में पहले तो। कब्जेदार जोड़, काठीदार जोड़, कीलदार जोड़, सिम्फिसिस जोड़। तो कौन सा जोड़ है? सिम्फिसिस जोड़ वाला, ठीक है। मानव शरीर में कितनी पसलियां होती हैं? पसलियां यानी कि हड्डियां जो रिब्स होती है हमारी शरीर में छाती के ऊपर, वो कितनी होती है टोटल? वो होती है चौबीस। याद कर लो, याद कर लेना इनको, ऐसे क्वेश्चन को, ये आते हैं हमारे हड्डी वाले पोर्शन से बहुत ज़्यादा। किसने कहा था स्वास्थ्य ही प्रथम पूंजी है? वर्ड्सवर्थ, इमरसन, रोनाल्डो, अरस्तु। तो किसने कही थी ये बात? इमरसन ने कही थी। तपेदिक के जीवाणु की खोज किसने करी? रॉबर्ट कोच, हिपोक्रेट, लिस्टर, फलाना ढिमक्का। किसने करी थी? रॉबर्ट कोच ने करी थी। ये देखो, ये सिंपल सिंपल क्वेश्चन, अगर आपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो देखी होगी, बहुत सारे क्वेश्चन वही वाले क्वेश्चन यहाँ एमसीक्यू में दिए गए हैं एग्जाम में, और या फिर कह लो भाई एमसीक्यू वाले उधर दे रखे हैं, कुछ भी कह लो, लेकिन क्वेश्चन रिपीट होते हैं बहुत सारे एमसीक्यूज के मामले में। आसन संबंधी विकृति का कौन सा कारण है? तो देखो पहले आंख बंद करके उपरोक्त सभी दिख रहा है लगा दो। अब देखते हैं संतुलित भोजन का अभाव, हाँ जी, नियमित व्यवहार व्यायाम ना करना, बिल्कुल बीमारी, हाँ उपरोक्त सभी ही हमारा आंसर रहेगा। निम्नलिखित में से कौन सी आसन संबंधी विकृति रीढ़ की हड्डियों से संबंधित नहीं है? कुबड़ आगे को, लोरोसिस, स्कोलियोसिस, गोल कंधे। देखो ये जो भी है इनका तो नाम हमें पता ही नहीं है, लेकिन कंधे भाई रीढ़ की हड्डी से कहाँ है? रीढ़ की हड्डी में थोड़ी ना कंधे हमारे, वो तो अलग है, तो इसीलिए हमारा आंसर रहेगा गोल कंधे। घुटनों का आपस में आपस में दूर रहना कौन सी आसन संबंधी विकृति है? दोनों का पता होना चाहिए वैसे तुमको। देखो हमारी जो तंगड़ियां हैं वो कुछ ऐसे होती हैं, मतलब ये ऊपर का हिस्सा है, ये टांगे हैं, ठीक है, या फिर हमारी तंगड़ियां ऐसे हो सकती है, ऐसे वाली। ये दो बीमारियां हैं, एक में घुटने टकराते हैं और एक में घुटने जो है दूर दूर भाग जाते हैं। तो भी हमसे पूछा दूर वाला, तो दूर में क्या होता है? बॉल आ गई, धनुष की आकृतियां बन जाती है ना धनुष के शेप में, तो ये जो है यहाँ पे तीर रखो, लॉन्च कर दो घुटने से, और पता नहीं किसको जाके लगेगा फिर, तो याद कर लेना बॉल एक्स। दूसरे को भी पढ़ लेना। एक अच्छा आसन वह है जिसमें शरीर संतुलित हो ताकि कम से कम थकावट उत्पन्न हो। ये बात किसने कही थी? क्रूगर, एवरी, एडमसन, बिल्स। तो किसने कही थी? ये कही थी एवेरी ने। पाचन नली की लंबाई कितनी होती है? सात मीटर, आठ मीटर, नौ मीटर, डेढ़ मीटर। डेढ़ मीटर की क्या ही होगा, नौ मीटर की लंबाई होती है उसकी। पित्त का सांद्र अवस्था में भंडारण किस अंग में किया जाता है? पित्ताशय में, गुर्दे में, यकृत में। तो कहाँ होता है वो? पित्ताशय में होता है। बीसीजी एक बीमारी है, उसका टीका किस रोग से बचाने को लगाते हैं? मधुमेह यानी कि शुगर होती है जो कि बेसिकली, तपेदिक, प्लेग, टेटनस। तो किससे बचाता है वो? तपेदिक से। तपेदिक के ऊपर बहुत क्वेश्चन आते हैं छोटे छोटे, तपेदिक के बारे में पढ़ लेना डिटेल में। निम्नलिखित में से कौन सा रोग संक्रामक रोग है? कैंसर, प्लेग, अस्थमा, मधुमेह। तो कौन से वाला है? प्लेग।
निम्नलिखित में से खेल भावना को विकसित करने का कौन सा तरीका है? उपरोक्त सभी दिख रहा है, लगा दो बस, कुछ नहीं सोचना तुमको भाई इसमें। अच्छी क्रियाओं को प्रोत्साहित करना, खेल भावना पुरस्कार देना, प्रशंसा करना, उपरोक्त सभी तो उपरोक्त सभी। निम्नलिखित में से खेल भावना को विकसित करने का कौन सा तरीका है? ऑप्शन बदल दिए थे तो मैंने यहाँ पे डाल दिया है, उपरोक्त सभी दिख रहा है तो ठीक है। ठीक और गलत के बारे में विचार विमर्श करना, खेल भावना पुरस्कार देना, सकारात्मक उदाहरणों का प्रयोग करना, उपरोक्त सभी ही आंसर रहेगा। निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण थकावट का नहीं है? कार्य कुशलता में कमी, निद्रा महसूस करना, नाड़ी पेशीय तालमेल में कमी, व्यर्थ के पदार्थों का जमाव न होना। तो थकावट का लक्षण देखो, ये थकावट ही तो है जब हमारे काम नहीं कर पा रहे, नींद सी आ रही है, थक रहे हैं हम, लेकिन यहाँ पे अगर हमारे व्यर्थ के पदार्थ जमा हो रहे हैं तो वो थकावट का लक्षण नहीं है, वो कुछ और बीमारी हो गई है, भैया इलाज करा लो अपना। निम्नलिखित में से कौन सा थकावट का लक्षण नहीं है? बोलोगे सेम ही क्वेश्चन चिपका दिया हमको। ऑप्शंस देखो आप एक बार, उबासी आना, क्रिया में धीमापन, मोटापा आना, पलकों का भारी होना। तो देखो तुमको भी पता है मोटे हो जाओगे तो भाई इसमें थकावट की क्या लेना देना उससे, मोटे तुम चर्बी खा खा के हो रहे हो। एच क्लार्क द्वारा दिए गए शारीरिक शिक्षा के उद्देश्यों में से निम्नलिखित में कौन सा नहीं है? शारीरिक पुष्टि, खाली समय का सदुपयोग, सामाजिक कुशलता, संस्कृति। तो क्या है? शारीरिक पुष्टि। स्वास्थ्य शरीर में ही, स्वस्थ शरीर में ही समस्त वन का वास होता है, तो तुमने बहुत बार सुन रखा होगा। ये बात कही किसने थी, कौन था इतना ठाली? अरस्तु, सुकरात, प्लेटो, हीगल। तो कौन था वो? अरस्तु नाम का बंदा था। एक वयस्क की खोपड़ी में कितना वजन होता है मस्तिष्क में? तो कितना होता है? 1100, 1200, 1300, 1400। कितने ग्राम का होता है? 1300 ग्राम का। निम्नलिखित में से शारीरिक शिक्षा का कौन सा महत्व है? उपरोक्त सभी दिख रहा है, पहले लगा दो बस, बाद में पढ़ते रहना बेशक से। इतने सारे भाई उपरोक्त सभी आ रहे हैं, मैंने आज तक अभी तक फिजिकल एजुकेशन के किसी भी क्लास में उपरोक्त सभी गलत नहीं देखा, मतलब हर बार वही होता है। अनुशासन बनाने में सहायक, अच्छे व्यक्तित्व का निर्माण, गति कौशलों के विकास में सहायक, तो उपरोक्त सभी। निम्नलिखित में से कौन सा शारीरिक शिक्षा का महत्व है? रोगों, स्वास्थ्य को ज्ञान और उपरोक्त सभी दिख रहा है, लगा दो। अनुशासन बनाए रखने में सहायक, मानवीय संबंधों में सहायक, उपरोक्त सभी आंसर रहेगा। निम्नलिखित में से कौन सा शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य नहीं है? सामाजिक विकास, आध्यात्मिक विकास, मानसिक विकास, शारीरिक विकास। तो देखो शारीरिक शिक्षा आपको क्या करेगी? शरीर से अच्छा बनाएगी, बाबा थोड़ी ना बना देगी, आध्यात्मिक शिक्षा थोड़ी ना देगी वो आपको। लेस्ली के अनुसार शारीरिक शिक्षा का यह उद्देश्य नहीं है। सामाजिक विकास, स्नायु पेशीय विकास, भावनात्मक विकास, नैतिक चरित्र विकास। तो शारीरिक शिक्षा का क्या काम नहीं है? नैतिक चरित्र का विकास करना, वो तुम्हारा अलग मैटर है, यानी बाबा वाली फीलिंग यार। निम्नलिखित में से स्वास्थ्य शिक्षा का कौन सा उद्देश्य नहीं है? देखो क्वेश्चन तो सेम ही लग रहे हैं ना, यहाँ पे शारीरिक शिक्षा का पूछ लिया, कभी स्वास्थ्य का पूछ रहे हैं, यहाँ पे शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य पूछ रहे हैं। तो क्वेश्चंस के ऑप्शन सोच समझ के भरने हैं तुमको।
तो स्वास्थ्य शिक्षा कौन सा उद्देश्य नहीं है? उपरोक्त सभी दिख रहा है पहले तो। अब देखो यहाँ पे उद्देश्य, सॉरी कौन सा उद्देश्य है, तो उपरोक्त सभी ही होना चाहिए। स्वास्थ्य संबंधी आदतों का विकास, स्वास्थ्य के बारे में जाग सजगता, रोगों के बारे में जानकारी प्रदान करना, तो सारे हैं। मानव हृदय का भार कितना होता है? 200, 300, 400, 500। कितने ग्राम का होता है? 300 ग्राम का होता है। इलाज से बेहतर क्या होता है? संतुलित भोजन, नियमित व्यवहार, परहेज, कुछ नहीं। तो देखो इलाज करवाओ, टिक्के लगवाओ, उससे बढ़िया यही है ना, परहेज कर लो, कुछ खाओ ही मत उस चीज़ के रिगार्डिंग। निम्नलिखित में से कौन सी खेल कूद के क्षेत्र में अभिप्रेषण की तकनीक नहीं है? लक्ष्य स्थापित करना, प्रशंसा या लांछन, दर्शकों की उपस्थिति, अज्ञानता। तो क्या है ये? अज्ञानता। टेटनस के जीवाणु किस माध्यम से फैलते हैं? नाक से, मुंह से, त्वचा से, इसमें से कोई नहीं। तो कैसे फैलता है टेटनस? त्वचा के माध्यम से। विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? Paris, London, Geneva, New York. कहाँ पर है? जेनेवा में। लगातार कार्य करते करते कुशलता में कमी आ जाना थकान है। हाँ बात सही है भाई। ये किसका कथन है? बात किसने कही थी? डेविस, बोरिंग, फ्रीमैन, ड्रिल। किसने कही थी? बोरिंग ने। बोरिंग बंदा था, टाइम पास कर रहा था, बोर कर रहा था, तो खुद भी बोर हो रहा था, बता दिया भैया चलो काम करके थकोगे तो ठीक है, थकावट है वो तुम्हारी। कौन सी शिक्षा संबंधी ज़रूरी आदतों को बढ़ाने में सहायक है? सामाजिक शिक्षा, राजनीति, स्वास्थ्य। देखो स्वास्थ्य संबंधी आदतें, ध्यान दो, स्वास्थ्य संबंधी आदतें किससे बढ़ेंगी? स्वास्थ्य शिक्षा से। बाकी शिक्षाओं का हमें क्या लेना देना। निम्नलिखित में से कौन सा पाचन संस्थान का अंग नहीं है? अगर तुमको पाचन संस्थान के बारे में पता होगा तो तुम बता दोगे। जीभ, दांत, छोटी आंत, यकृत। यकृत का काम होता है खाना पचाने में मदद करता है, छोटी आंत में तो पचता ही है, दांत उसको तोड़ तोड़ के फेंक देते हैं। अब जीभ का काम है टेस्ट करना, ना कि खाना पचाना, है ना। खाने से कुछ लेना देना ही नहीं है उसका। हाँ टेस्ट तो करना खाने को ही है इसको, तो बाकी कुछ खास काम है नहीं जीभ का। जीभ काट देंगे तब भी हमारा पाचन तंत्र काम करेगा, है ना। तो जीभ हमारा वो आंसर रहेगा जिसका यहाँ पे कोई सहायक अंग नहीं है, ये किसी इसमें ज़्यादा कुछ खास रोल प्ले नहीं करती जीभ, लेकिन काट के मत फेंकना, ठीक है, रख लेना उसको संभाल के, काम आएगी तुम्हारे। चलो ये थे हमारे एमसीक्यू, आई होप समझ में आ गए होंगे। और देखो एडिशनली आपको जो है क्वेश्चंस मैंने प्रोवाइड कराए थे, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लॉन्ग शॉर्ट वाले, तो उनको भी कर लेना, आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। बहुत सारे क्वेश्चन आपको इनमें से एग्जाम में देखने को मिलेंगे। और ये टेंशन मत लेना कि पेपर डिफिकल्ट आएगा, ईजी पेपर आएगा बहुत ज़्यादा, तो मजे में करोगे तुम। आधा तो तुमने टेंथ में पढ़ लिया होगा, ऐसा पेपर लगेगा, तुमने ना भी पढ़ा होगा ना ढंग से तब भी याद होगा तुमको टेंथ में अगर पढ़ा होगा तो। और वैसा सही पेपर है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, ठीक है। अच्छे से याद करना जो टॉपिक्स मैंने बताए हैं, रिलेटेड टॉपिक्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो में बता रखे हैं मैंने, तो वो सारी चीज़ें कर लोगे तो मेजोरिटी ऑफ द पेपर आपका बढ़िया हो जाएगा। हाँ एक आध क्वेश्चन तो यार देते हैं ये लोग, डिफिकल्ट दे देते हैं, बट ज़्यादा डिफिकल्ट पेपर नहीं आता, ठीक है। चलो आई होप समझ में आ गई होंगी सारी चीज़ें। और अगर तुमने सब्सक्राइब नहीं करा इस चैनल को, सब्सक्राइब भी कर लो भाई, क्योंकि अभी तो आप इलेवंथ में हो, ट्वेल्थ में भी तो वीडियो देखनी है, फिर से वापस से ढूंढते फिरोगे कहाँ गुम हो गया ये चैनल, अभी तो देखी थी थोड़े दिन पहले वीडियो, काम का चैनल था। तो इसीलिए जो है आप सब्सक्राइब कर लेना, भूलना मत बिल्कुल से, ठीक है। जिसने नहीं कर रखा है, जिसने कर रखा है बढ़िया बात है। चलो मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।